हर जीव जगत को सृष्टि करने के लिए भगवान ये अदृश्य शक्ति का बहुत ही मेहनत, बहुत ही सोच समझ के कुछ करने के लिए, कुछ करवाने के लिए ये विश्व ब्रह्मांड का अंदर वो जीव शक्ति, जीव जगत को तैयार करता है। लेकिन जब भगवान फर्स्ट बार फ्लॉप हो जाता है, सेकंड बार फ्लॉप हो जाता है, कितना बार बार इंसान ऐसे कि पहले राक्षसों को, डायनासोर्स को, ऐसे कि कितना जीव जगत को तैयार किया, लेकिन भगवान का ये जीव जगत को जो सोच के समझ के क्या करवाना है वो फलप हो जाता है भगवान का। बहुत दुख समझ के उसको लास्ट में डायनासोर जैसे विलुप्त तो करना पड़ता है। इसलिए भगवान का जो सोच, इतना अच्छा मेहनत, इंसान जगत इतना तरीका से, इतना भगवान का एक रूल है और इंसान का एक रूल है, लेकिन भगवान का रूल से चलता है। भले ही इंसान और एक रूल बना लेता है, लेकिन प्रकृति या भगवान का रूल ही चलता है ये विश्व ब्रह्मांड में। जो चाहे हिरण्यकश्यप जैसे को भगवान लास्ट में नरसिंह अवतार लेना पड़ा थम्बा से। ये रूल को भगवान को भी लास्ट में तोड़ना पड़ता है। जो सृष्टि का नियम खुद बनाया है, खुद तैयार किया है, लेकिन जब उसका सृष्टि का जो मकसद में सृष्टि करता है, उसी में बाधाएं विपत्ति आता है, तो भगवान खुद को प्रकट होना पड़ता है। इसीलिए इंसान जगत थोड़ा आत्मा से सोचने का प्रयास करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि फास्ट मैसेज ऑटोमेटिक आता है। और ये कंप्यूटर हो गया, मोबाइल हो गया, जितना ही टेक्नोलॉजी इंसान का दिमाग से फास्ट में रिसर्च हुआ है। इसका बाद ये प्रकृति का तांबा हो, प्लास्टिक हो, और जितना ऊर्जा हो, ये प्रकृति से ही मिलता है। इसीलिए हम लोग का शरीर भी प्रकृति का दान है, क्योंकि प्रकृति का आलो बतास और पानी ये लेके हम लोग का जब बचपन से इतना बड़ा हुआ शरीर, ये प्रकृति से ही लिया हुआ है। इसीलिए बहुत ही इंसान जगत शांत होके इंसान जगत को, जीव जगत को कैसे करके अच्छा से रखना है, हेल्प मनोभाव लेके यही इंसान का होना चाहिए। यही बोल के बात को ख़त्म करता हूँ। मैं Somnath Hansda, सभी को नमस्ते।